सब्सक्राइब कर दो हमारे यूट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आज दोस्तो आज विका हमारे यूट्यूब चैनल बबस स्वागत है तो दोस्तो जैसा कि मैंने आप सभी को पहले ही बोला था कि क्लास 10 और श्कूल में ही रिजल्ट मिलेगा लेकिन काई सरे बच्चेों ने माना नहीं था लेकिन अब CBSE ने officially बात बोल दिया कि CBSE class 10th का और class 12th का result grades में आएगा A1, A2 या फिर B1, B2 ऐसे आएगा और साथ में जो result है वो online CBSE declare नहीं करेगा यह result आपको आपके school में ही मिलेगा यह बात भी CBSE ने confirm कर दिया इसकी जानकर यह आपको कोई भी आज तक है चाहे न्यूज 18 है ABP है कहीं पर भी आपको यह news मिल जाएगी क्योंकि CBSE के secretary ने बात confirm करी तो हर जगे पर यह news available आप जाकर check कर सकते हो तो देखो यार मेरे को लगता है grades का जो फॉर्मेट है यह तो देखो आपको आपने ना एक्जाम दिया है तो आपके marks तो है नि तो marks कैसे बनेगे इसलिए मेरे को लगता है grades ही best option है और grades जेने का वह सबस्वे पर benefit बता है क्या होगा आपको admission पर को लॉस नहीं होगा और जो मेरे लिष्ट है वो एवन एटू ऐसे ही आपको मिलेगी तो काफी benefit है आपको तो आपको टैंसल ने कोई जरूत नहीं है और cbsc grades का वैसे पहले ही सोच रही थी लेकिन क्योंकि cbsc के अंदर कई साथ बाते डायट बता ही नहीं जाती तो cbsc ने अब क्योंकि मेरे को लगता है आदा काम complete हो गया तभी उन्होंने openly बात बोल दिया है तो आप सभी क्लास 10 और 12 के बच्चों का जो result आएगा वो grades में लगी होगी अगर आपको information अच्छी लगी जरूद शेकरना वीडियो को और अगर आपको कोई भी कोश्चन हो तो कमेंट करके बता देना तो अपनी नेक्स वीडियो में जब सखास करें परो सेफ रहो